हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोग से मैं छोटा सा रीजनिंग का टेस्ट लूंगा special UP B.Ed entrance exam 2021 के लिए। फ्रेंड्स, इस टेस्ट में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे 15। अगर आप लोग 15 में से 8 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट करते हैं तो आपकी रीजनिंग की तैयारी अच्छी है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी का आज कम से कम 10 क्वेश्चंस करेक्ट होगा इस टेस्ट में। लास्ट में आप लोग अपना नाम और स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस टेस्ट को। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, यदि किसी कूट भाषा में एग्जामिनेशन को इसके रूप में कूटबद्ध किया गया है तो एग्जिट को कैसे कूटबद्ध किया जाएगा? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर आपको आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं और पेन कॉपी लेके रेडी हो जाइए, सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए क्वेश्चन को। कूटबद्ध की यहाँ पे बात हो रही है, यानी कि ये जो एग्जिट है ये भी इससे ही निकल के आएगा। यहाँ पे देखिए ई, यहाँ पे देखिए ई सबसे पहले यहाँ पे ई का कोड क्या है 7, तो 7 हो जाएगा आपका, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक्स है, तो यहाँ पे दूसरे नंबर पे एक्स है, दूसरे नंबर पे यहाँ क्या है एक्स का कोड क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा। उसके बाद आई, आई देखिए इसमें 2 है, बट पहले वाले को हमें देखना है, तो पहला वाला यहाँ पे देखिए 1 2 3 4 पाँचवें नंबर पे आ रहा है यहाँ पे आई, तो पाँचवें नंबर इधर काउंट कर लीजिए 1 2 3 4 5, यहाँ पे क्या आ रहा है 3 आ रहा है, यानी कि आई का कोड क्या है 3। उसके बाद टी, यहाँ पे टी देखिए इधर से चौथे नंबर पे है ना, इधर से चौथे नंबर पे क्या है यहाँ पे 4, तो 78 34 ऑप्शन बी में दिया गया है। एग्जिट को कैसे कोडबद्ध किया गया है 78 34 के रूप में हो जाएगा। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं निम्नलिखित प्रश्नों में कौन सा शब्द शेष तीन से भिन्न है। सातवां का राइट आंसर बताइए कौन सा भिन्न है। इनके इनके बीच का अंतर आपको पता करना है। तो y और v के बीच का अंतर कितना है माइनस थ्री का, ठीक है, और v और x के बीच का अंतर कितना है प्लस टू का। उसी प्रकार E और B, E और B के बीच का अंतर कितना है माइनस थ्री का, और B और D के बीच का अंतर कितना है प्लस टू का। इधर भी हम पता कर लेते हैं I और F के बीच का अंतर कितना है माइनस थ्री का, और F और G के बीच का अंतर कितना है प्लस टू का। इसको चेक कर लेते हैं, ये देखिए ये तीन सेम आ गए, बचा आपका ये, तो यही आपका भिन्न हो जाएगा। चेक कर लेते हैं Q और N के बीच का अंतर कितना है माइनस थ्री का, और N और O के बीच का जहाँ पे अंतर कितना है प्लस वन का ही अंतर है, तो यही वाला आपका जो है इन तीनों से भिन्न हो जाएगा। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, इसमें भी आपको बताना है कौन सा इसमें भिन्न है, बुध, शुक्र, बृहस्पति, चंद्र, कौन सा इसमें, ये तो सभी को पता होगा मोस्टली। एट का राइट आंसर बताने का प्रयास करें।
देखिए बुध, शुक्र, बृहस्पति ये तीनों क्या हैं? ग्रह हैं, जबकि चंद्र क्या है? पृथ्वी का उपग्रह है। ठीक है, तो ऑप्शन इसका डी वाला जो है आपका सही हो जाएगा। ठीक है, यही आपका भिन्न होगा। उसी प्रकार इसमें आपको बताना है मगरमच्छ, छिपकली, सांप, व्हेल, कौन सा इसमें भिन्न होगा? तो इसमें देखिए जो आपका भिन्न होगा वो होगा व्हेल, क्योंकि व्हेल जो है स्तनधारी वर्ग में आता है, जबकि शेष जो है आपके सरीसृप में जो है वर्ग में आते हैं, जैसे मगरमच्छ हो गया, छिपकली हो गया, सांप हो गया, ये सब रेंग के चलते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, इसमें आपको बताना है जिस प्रकार कलम शाही से संबंधित है उस प्रकार टाइपराइटर जो है किससे संबंधित होगा, ये आपको बताना है। तो देखिए इसमें जिस प्रकार जैसे हम कलम में स्याही डालते हैं तभी हम लोग लिखावट का कार्य कर पाते हैं, उसी प्रकार जैसे टाइपराइटर में जो है रिबन द्वारा स्याही का कार्य किया जाता है। किसके द्वारा? रिबन द्वारा। ठीक है, तो ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, रिबन आ जाएगा यहाँ पे। पुस्तक पृष्ठ से संबंधित है तो वृक्ष किससे संबंधित है ये आपको बताना है। 11 का राइट आंसर बताने का प्रयास करें। तो जिस प्रकार पुस्तक में बहुत सारे पृष्ठ होते हैं उस प्रकार वृक्ष में सब बहुत सारे क्या होती हैं, पत्तियां होती हैं। तो ऑप्शन इसका सी वाला करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। जिस प्रकार ACP को CER के रूप में लिखा गया है उसी प्रकार PRL को कैसे लिखा जाएगा ये आपको बताना है। सब लोग जवाब दीजिए। 12 का राइट आंसर क्या होगा? इनके इनके बीच का हम अंतर पता करेंगे, ACP और CER के बीच का। A और C के बीच का अंतर कितना है? प्लस टू का। C और E के बीच का अंतर कितना है? प्लस टू का। P और R के बीच का अंतर कितना है? प्लस टू का, यानी कि टू टू ऐड किया गया है। तो उसी प्रकार हम PRL में जो है प्लस टू टू ऐड कर देंगे। जब P में हम प्लस टू ऐड करेंगे कितना आ जाएगा? क्यू आर, कितना आ गया? आर आ गया। उसके बाद आर में प्लस टू ऐड करेंगे एस टी आ गया। उसके बाद एल में M N R T N, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। अगला देखते हैं। अगला प्रश्न ये है, इसमें चार आकृतियां दी गई हैं, तीन आकृतियां सेम हैं, एक आकृति भिन्न है तीनों में से, तो उसको आपको पता करना है, इसमें विषम वाले को पता करना है। सब लोग जवाब दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा 13 का। ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। अगर आपको और भी टेस्ट की वीडियोस देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको जीके, हिंदी, रीजनिंग, कला वर्ग, जनरल साइंस के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे एंड प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आपको मिल जाएगा प्ले लिस्ट में।
पीडीएफ आपको केवल टेलीग्राम ग्रुप से ही मिलेगी, ना कि व्हाट्सएप पे, ना कि टेलीग्राम पे मैसेज आपको करना है, वहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। कुछ डाउट्स वगैरह हो तो Instagram पे मुझे फॉलो कर लें, वहाँ पे अपना डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हैं। तो देखिए इसमें जो आपका विषम है, ऑड है, वो ये वाला है। देखिए यहाँ पे ये जो ये जो दोनों चिन्ह लगे हैं, पॉइंट वाला हो गया एंड ये गुणे वाला चिन्ह हो गया, ये तिरछे संबंध है, ये हो गया, और ये तिरछा संबंध इनका है, बाकी आकृति वैसे ही है और इनका संबंध यहाँ पे देखिए सीधा है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, ऑप्शन सी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें भी आपको बताना है कौन सा भिन्न है। 14 का राइट आंसर बताने का प्रयास करें, कौन सा इसमें भिन्न है। तो इसमें भिन्न है आपका ये वाला, सी वाला, ठीक है, क्योंकि सब में जो है पीछे की ओर से ये जो इक्वल का चिन्ह है लगाया गया है, इसमें आगे की ओर से लगाया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। समझ में आ गया होगा आपको, देखते ही आप लोग आंसर कर दिए होंगे। इसमें भी आपको बताना है कौन सा भिन्न है। 15 का राइट आंसर बताने का प्रयास करें। इसमें देखिए जो आपका भिन्न है ये वाला भिन्न है, ठीक है, ऑप्शन डी वाला, क्योंकि ये जो डी वाला है ये घड़ी की सुई की दिशा में घूम रहा है। कैसे? घड़ी की सुई की दिशा में घूम रहा है, जबकि जो तीनों हैं ये जो मतलब शेष हैं ये घड़ी की सुई के घूमने की विपरीत दिशा में जो है घूम रहे हैं, ये वाले, ये वाले, ये वाले, ये वाले, ठीक है। तो ऑप्शन डी वाला जो है आपका भिन्न हो जाएगा। अगला देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें आपको यहाँ पे एक मिनट, इसमें आपको क्वेश्चंस मार्क की जगह पे क्या आएगा ये आपको बताना है। यहाँ पे सब लोग जवाब दीजिए, यहाँ पे क्या आएगा, सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। वीडियो को आप लोग पॉज कर लिया करें, फिर आप लोग आसानी से इसे सॉल्व कर लिया करें, फिर आंसर मैं बताया करता हूँ, फिर आप लोग काउंट कर लिया करें कि हमारा कितना क्वेश्चन सही हुआ है। केवल आपको वीडियो नहीं देखना है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक है। आप लोग पीडीएफ के लिए बहुत बोल रहे हैं तो पीडीएफ आपको मैं जो है डाल दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पे रीजनिंग की, उसका सॉल्व करने का तरीका भी बता दूंगा। तो देखिए यहाँ पे 324 आया कैसे, 11 4 15 होता है, 15 3 18, 18 का स्क्वायर कितना होता है 324। उसी प्रकार हम इसको ऐड कर देंगे, 8 7 15, 15 12 कितना हो जाएगा 27, 27 का स्क्वायर क्या होता है, 27 का जो स्क्वायर होता है वो होता है 729। क्या होता है 729, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है, ठीक है।
अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, एक बात और, आप लोग कम से कम एक से तीस तक का स्क्वायर और क्यूब जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये सब चीज़ें याद रहेंगी तो आपको क्वेश्चंस को करने में आसानी होगी, नहीं तो आप लोग निकाल तो लेंगे आसानी से, बट वैसे में तुरंत आप लोग कर लेंगे क्वेश्चंस को। इसमें बताइए यहाँ पे क्वेश्चंस मार्क की जगह पे क्या आएगा दूसरे वाले में। इस तरीके के क्वेश्चंस में थोड़ा समय लगता है, बट प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा आप लोग कर लेंगे उतना ही कम समय लगेगा। जल्दी से इसका राइट आंसर बताने का प्रयास करें। देखिए यहाँ पे एक सौ बावन, एक सौ सत्तावन, एक सौ पैंसठ, दो सौ दो है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे 26 कैसे आया ये हमें पता करना है। एक सौ बावन, एक सौ सत्तावन, एक सौ पैंसठ, दो सौ दो को जब हम ऐड कर देंगे तो वो 26 का क्या निकल के आ जाएगा, स्क्वायर निकल के आ जाएगा। क्या निकल के आ जाएगा, स्क्वायर। 676, इन सभी को एक सौ बावन, एक सौ सत्तावन, एक सौ पैंसठ, दो सौ दो को जोड़ेंगे तो 676 आ जाएगा। 676 26 का स्क्वायर होता है। उसी प्रकार 605, 650, 620, 625 को जब हम ऐड करेंगे तो 50 का स्क्वायर निकल के आ जाएगा 2500, ठीक है। अब हम इसे देखते हैं। देखिए यहाँ पे 9 का स्क्वायर 81 होता है, ठीक है। अब इसको जोड़िए, 30 24 कितना हो गया चौवन, और चौवन पंद्रह कितना हो जाएगा, चौवन पंद्रह आपका उनसठ उनहत्तर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, उनहत्तर, सिक्सटी नाइन। जब हम इक्यासी में से सिक्सटी नाइन माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। यहाँ यानी कि यहाँ पे बारह होना चाहिए, ऑप्शन बी वाला, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नीचे दिए गए प्रश्नों में दो कथन दिए गए हैं जिनके बाद एक दो तीन तथा चार क्रमांक चार निष्कर्ष हैं जिनको सत्य मानते हुए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं कथन है और इस निष्कर्ष है, फिर बताइए कौन कौन सा निष्कर्ष इसे फॉलो करता है। इसके कम से कम दो से तीन क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम में। कथन क्या है, सभी गायें पक्षी हैं, सभी गायें पक्षी हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, सभी पक्षी लड़कियां हैं, सभी पक्षी क्या हैं, लड़कियां हैं। अब यहाँ पे निष्कर्ष क्या है देखना है, कौन कौन सा फॉलो करता है कौन कौन सा नहीं फॉलो करता। सभी पक्षी गायें हैं, सभी पक्षी गायें हैं, नहीं हैं, तो ये वाला आपका कथन असत्य हो गया। सभी लड़कियां गायें हैं, सभी लड़कियां गायें नहीं हैं, सभी गायें लड़कियां हो सकती हैं, ठीक है। तो सभी लड़कियां गायें नहीं हैं, तो ये भी आपका असत्य हो गया। सभी गायें लड़कियां हैं, सभी गायें जो हैं लड़कियां हैं, क्योंकि ये इसके अंदर आता है, हम बाहर से अंदर की ओर जाते हैं तो ये आपका सही होता है। तो केवल तीसरा वाला आपका सही मिला अभी तक। उसके बाद कुछ लड़कियां पक्षी नहीं हैं, कुछ लड़कियां पक्षी नहीं बिल्कुल हैं, तो ये वाला भी असत्य हो गया। तो केवल तीन, ये वाला आपका निष्कर्ष सही है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ गाय बैल हैं, सभी बैल जानवर हैं, तो इसमें कौन कौन सा निष्कर्ष सही होगा ये आपको बताना है। 26 का राइट आंसर बताने का प्रयास करें। सभी लोग 26 का राइट आंसर बताने का प्रयास करें। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या है, कुछ गायें बैल हैं, कुछ गायें जो हैं वो क्या हैं, बैल हैं, ठीक है। बी से बैल हो गया, जी से गाय हो गया। उसके बाद सभी बैल जानवर हैं, सभी बैल क्या हैं, जानवर हैं, जैसे जानवर हो गया। अब निष्कर्ष को देखते हैं, कुछ गायें जानवर हैं, जी हाँ बिल्कुल, कुछ गायें क्या हैं, जानवर हैं, सही है पहला आपका। कुछ जानवर बैल हैं, कुछ जानवर बैल हैं, बिल्कुल हाँ ये भी सही है आपका। कुछ जानवर गायें हैं, कुछ जानवर गायें हैं, बिल्कुल सही है ये भी आपका। कुछ बैल गाय हैं, कुछ बैल गाय हैं, बी जी हाँ बिल्कुल ये वाला भी सही है। यानी कि ये चारों कथन आपके बिल्कुल सही है, निष्कर्ष सॉरी, ठीक है। इसमें ऑप्शन देख सकते हैं, मैं पहले ही आपको बता दिया, इनमें से सभी वाला, ठीक है, इनमें से सभी आपके सही हैं। आगे देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं निष्कर्ष एंड कथन, इसको बताइए कौन सा सही होगा, कौन कौन सा निष्कर्ष सही होगा। कुछ कलम किताबें हैं, क्या हैं, कुछ कलम जो हैं किताबें हैं, ये आपका किताब हो गया, ठीक है, किसी किताब हो गया। कुछ किताब पेंसिल है, कुछ किताब क्या है, पेंसिल है। निष्कर्ष को पढ़ते हैं, कुछ किताब कलम है, क्या पूछ रहा है निष्कर्ष, कुछ किताब पेंसिल हैं, जी हाँ बिल्कुल, कुछ किताब क्या है, पेंसिल है। यहाँ पे देखिए है कि नहीं है, ज्वाइन है कि नहीं है, कुछ का होता है ये, तो बिल्कुल ए वाला आपका सही हो गया। कुछ पेंसिल किताबें हैं, पूछ रहा है कुछ किताबें पेंसिल हैं, जी हाँ बिल्कुल कुछ किताबें पेंसिल हैं। सभी कलम पेंसिल हैं, क्या पूछ रहा है, सभी कलम पेंसिल हैं, तो सभी कलम क्या हैं, पेंसिल हैं, बिल्कुल सही है। ऑप्शन ये वाला भी सही है, तीसरा वाला भी निश्चित सही है। कोई किताब पेंसिल नहीं है, कोई किताब पेंसिल नहीं है, चौथा वाला जो है आपका निष्कर्ष सही नहीं है, ठीक है। तो केवल पहला, दूसरा और तीसरा, पहला दूसरा तीसरा आपका फॉलो कर, सॉरी एक मिनट एक मिनट, ये वाला नहीं होगा, एक मिनट, सभी कलम पेंसिल है क्योंकि सभी के अंतर्गत ऐसे आता है, ठीक है। तो केवल फर्स्ट और दू, दूसरा वाला इसमें निष्कर्ष सही है, ठीक है। कुछ किताब कलम है, कुछ पेंसिल किताबें हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थे रीजनिंग के टॉप 15 क्वेश्चंस। इन 15 क्वेश्चंस में से आपके जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हुए हों तो आप लोग अपना नाम और स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपका रीजनिंग में कम स्कोर जा रहा हो तो आप लोगों को प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। प्रैक्टिस के लिए आप लोग हमारे क्रैश कोर्स को भी परचेज कर सकते हैं। इसमें आपको reasoning, GK GS, Hindi language, general science, कला वर्ग के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। साथ ही इसमें प्रीवियस ईयर के पेपर्स भी आपको मिल जाएंगे, मात्र वो भी एक सौ उनचास रुपये में। तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके आप लोग परचेज कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम हो रही तो आप लोग व्हाट्सएप नंबर या कॉल कर सकते हैं, 7905632533 पे आप लोग मैसेज कर सकते हैं। और कुछ डाउट्स वगैरह हो तो Instagram पे मुझे फॉलो कर लें। Instagram प्रोफाइल यहाँ पे देख सकते हैं, मेरी ये प्रोफाइल है एंड वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी भी लिंक दे दिया हूँ, तो जाके फॉलो कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ऐसी ही डेली वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। Thank you.